लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। सभी बड़े नेता टिकट की चाह में हैं, लेकिन इस खबरों के बीच एक बड़ी खबर निकल कर आ रही है। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री एवं राजद नेता tejashwi yadav ने अपने सहयोगियों को नसीहत दी है। अपने सहयोगी पार्टियों पर जमकर बरसे भी हैं। उन्होंने अपने सहयोगी पार्टियों को बताया कि अगर आप अपने में लड़ेंगे तो देश में कभी भी सरकार नहीं बनेगी। आप अपने लोगों को सीट और उम्मीदवारों के लिए ना लड़ें, अपने तो देश नहीं तो आपको देश कभी माफ नहीं करेगा। राजद नेता tejashwi yadav ने शनिवार को ट्वीट कर सहयोगी दलों पर निशाना साधते हुए कहा कि संविधान और देश में आम चुनाव होंगे या नहीं कोई नहीं जानता, लेकिन संविधान और देश पर अभूतपूर्व संकट है। अगर अब की बार विपक्ष से कोई रणनीतिक चूक हुई तो फिर देश में आम चुनाव होंगे या नहीं कोई नहीं जानता। अगर अपनी चंद सीटें बढ़ाने और सहयोगियों को की संख्या घटाने के लिए अहंकार नहीं छोड़ा तो संविधान में आस्था रखने वाले न्यायप्रिय देशवासी माफ नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि भाजपाइयों से संविधान और आरक्षण बचाने के लिए 2015 के चुनाव में सबसे बड़ी पार्टी होते हुए भी हमने नीतीश जी को मुख्यमंत्री बनाया है। यहाँ तक कि विधानसभा अध्यक्ष का पद भी उन्हें नहीं को दिया, लेकिन उन्होंने सृजन घोटाले से बचने के लिए जनादेश का ही चीरहरण कर दिया। साथ ही उन्होंने लालू प्रसाद यादव के वक्तव्यों का उदाहरण देते हुए कहा कि वर्ष 2014 में लालू जी ने कहा था कि यह चुनाव निर्धारित करेगा कि देश टूटेगा या रहेगा। दंगाई ताकतें इस देश और संविधान को खंडित कर देंगी और उनकी वाणी एक हद तक साबित हुई। पिछले पाँच वर्षों में संविधान और संवैधानिक संस्थाओं के साथ तानाशाहों ने क्या-क्या खिलवाड़ किया। दंगाई ताकतें इस देश और संविधान को खंडित कर देंगी, उनकी वाणी एक हद तक सही साबित हुई। पिछले पाँच वर्षों में संविधान और संवैधानिक संस्थाओं के साथ तानाशाहों ने क्या-क्या खिलवाड़ किया, ये किसी से छिपा नहीं है।